मदिप्रदेश सरकार जन्नी सुरक्षा पर करोडों रुपे फूग रही है लेकिन इसके बाद भी हालात नहीं सुदर पा रहे ऐसी एक खटना अशूक नगर के बहदुरपूर स्वासकेन पर देखने को मिली पुरा की रहने वाली शांती बाई को प्रसव का दर्द होने पर परिवार के लोगों ने जन्नी एक्सप्रेस को फोन किया लेकिन दो घंटे बाद भी एंबुलेंस नहीं आई मजबूरी में महिला को आटो से अस्पताल ले जाया गया लेकिन बीच रास्ते में ही महिला का प्रसव हो गया अस्पताल पहुंचने पर भी महिला को सही समय पर प्रात्मिक उप्चार नहीं मिला महिला के परिजनों ने जन्नी सेवा और अस्पताल प्रबंधन पर लापरवाही के आरूप लगाये हैं